Hi hello guys, welcome back to my another new video. तो गाइस, आप सभी लोगों को पता ही है, मेरे चैनल पे एक sniping tournament, cash prize tournament चल रहा था और उसमें एट मेंबर्स पार्टिसिपेट किए थे। उस एट मेंबर्स में से फ़र्स्ट राउंड में चार मेंबर एलिमिनेट हो चुके हैं। तो गाइस, सेमीफाइनल के लिए सिर्फ़ चार बंदे सेलेक्ट हो चुके हैं। वो चार बंदे कौन है और इस मैच में उन सेमीफाइनल से फाइनल कौन जाएगा, पूरा वीडियो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो गाइस, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई बकचोदी के।
तो गाइस यही है वो चार बंदे जो सेमीफाइनल्स में सेलेक्ट हो चुके हैं। तो गाइस अगर आपने फ़र्स्ट राउंड का वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में फ़र्स्ट राउंड का वीडियो दे रहा हूँ। और साथ ही मेरे इस tournament में एक छोटा सा यूट्यूबर भी खेल रहा है और उस उसने एक अच्छा सा मॉन्टेज बनाया है, उस मॉन्टेज को भी जाके सपोर्ट कर लो, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइस सेमीफाइनल्स के रूल्स ऐसे हैं, most kills win, only sniping guns, nade allowed but pistol ban. तो आज का सेमीफाइनल वन होने वाला है soul rusher versus Akshu OP.
तो क्या लगता है गाइस, सोल रशर जीतेंगे या अक्षु ओपी? कमेंट सेक्शन में बता दो। जैसे कि आप सभी लोग देख ही सकते हो, स्कोर हो चुका है ट्वेल्व ट्वेल्व और अक्षु ओपी के पास है ए डब्ल्यू एम और अक्षु ओपी का ये बेहतरीन हेडशॉट। क्या गाइस, क्या लगता है अक्षु ओपी tournament को जीतेंगे या soul rusher back fall back करेंगे? तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई बकचोदी के।
Team match, let's go.
तो गाइस मैच स्टार्ट हो चुका है, तो आप देखना यह है कि फर्स्ट किल कौन करेगा इस tournament में। हम ये फर्स्ट किल को ड्रोन से देखते हैं और ये बेहतरीन फाइट शुरू हो चुका है और first kill soul rush YT ने किया है। इस tournament का फर्स्ट किल हो चुका है सोल रश वाईटी की तरफ से।
और ये बहुत ही बेहतरीन डैमेज, डिचकियाओ टू और इसी के साथ डिचकियाओ थ्री भी हो चुका है, डिचकियाओ फोर, डिचकियाओ फाइव और ये बेहतरीन हेडशॉट डिचकियाओ सिक्स। तो गाइस, सोल रशर वाईपी ने सिक्स का लीड बना चुके हैं। अभी अक्षु ओपी को कुछ अलग करके दिखाना होगा। और गाइस, फर्स्ट डिचकियाओ फ्रॉम अक्षु ओपी, डिचकियाओ टू, डिचकियाओ थ्री, डिचकियाओ फोर और बेहतरीन कमबैक अक्षु ओपी की तरफ से। क्या डिचका डिचकियाओ फाइव, डिच क्या सिक्स तो गाइस स्कोर हो चुका है अभी इक्वल, गेम में पलट रहे। क्या लगता है पांडा जी कौन जीतेगा ये मैच?
पता नहीं ब्रो, बहुत ही बढ़िया सा फाइट चल रहा है। मिनी पांडा मुझे तो लगता है दोनों टक्कर का मुकाबला देने वाले हैं। और ये बेहतरीन comeback from soul rush YT, एक का लीड बना चुके हैं अभी। डिचकियाँ टू, ओ यार बहुत ही बेहतरीन दो का लीड बन चुका है सोल रश वाईटी। और अक्षोपी अभी फिर से अपने हाथ से किल्स चुरा मतलब छोड़ दे रहे हैं। इन, इनको भी आप भी कम बैक करना होगा। और ये बेहतरीन जिगल बहुत ही बुरी तरह से फंस गए, अक्षो भी फंस चुके हैं। और ये बेहतरीन डैमेज किल में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे अभी तक। फिलहाल तो स्कोर हो चुका है सिक्स एट। और ये बेहतरीन हेडशॉट के साथ,
ओ भाई ये क्या था, बहुत ही बेहतरीन क्रॉस हेडशॉट, बहुत अच्छा लगा। ऐसे हेडशॉट हमको बहुत कम देखने मिलते हैं। और स्कोर हो चुका है एट नाइन।
और इस बेहतरीन हेडशॉट के साथ स्कोर हो चुका है एट नाइन और नाइन किल के साथ सोल रश वाईटी एक किल से लीड बना चुके हैं आपने। अभी देखना यह है कि उस लीड को मेंटेन कर पाएंगे या उस लीड को भी खो देंगे।
जैसे कि हमारे पांडा भाई ने कह, कह दिया था, वैसे ही सोल रश वाईटी ने अपना लीड खो दिया है। और ये बेहतरीन हेडशॉट और एक और बेहतरीन हेडशॉट की तरफ से दो किल का लीड बना चुके हैं फिर से। और अक्षोपी भाई कमबैक के साथ एक और किल, और ये उड़ते हुए तोते को उड़ा दिया भाई, बहुत ही बेहतरीन किल था ये।
इसका आप रिप्ले भी दे सकते हो। देखो गाइस, वो बंदा हमको ठीक से दिख भी नहीं रहता और बेहतरीन हेडशॉट के साथ अक्षय ओपी ने क्या ही हेडशॉट मारा है। 252 का डैमेज दे दिया है इस हेडशॉट के साथ। ए डब्ल्यू एम है गाइस, ए डब्ल्यू एम। और यह बेहतरीन किल के साथ स्कोर हो चुका है ट्वेल्व वन। तो गेम को कौन जीत सकता है? अभी भी तीन मिनट का टाइम है। तो मोस्ट किल विन है इस गेम का रूल्स है मोस्ट किल विन। तो गाइस देखना ये है कि गाइस क्या अक्षय ओपी भाई इस लीड को मेंटेन कर पाएंगे? नहीं। सोल रशर भाई ने एक बेहतरीन हेडशॉट के साथ स्कोर को इक्वलाइज कर चुके हैं। तो गाइस अभी स्कोर हो चुका है ट्वेल्व ट्वेल्व।
मैच में एक्साइटनेस बहुत ही बेहतरीन तरीके से बढ़ता जा रहा है और फिलहाल दो मिनट का मैच फिर भी बाकी है।
कुछ भी हो सकता है गाइस, कुछ भी हो सकता है। और ये बेहतरीन हेडशॉट लग सकता था पर अभी लग गया। और इस किल के साथ अक्षय ओपी भाई ने एक का लीड बना दिया है। अभी सोल र, सोल रश वाईटी को कुछ अलग करके दिखाना होगा और वो कल के दिखा भी रहे हैं। और थर्टीन थर्टीन किल हो चुका है और इस किल के साथ स्कोर इक्वलाइज हो चुका है। तो अभी दोनों को बहुत बेहतरीन तरीके से खेलना होगा। फिलहाल टाइम बचा है सिर्फ 1.45 सेकेंड्स।
और इस बेहतरीन हेडशॉट के साथ स्कोर हो चुका है थर्टीन फोर्टीन और सोल रश भाई के पास है एक किल का लीड। अक्षय ओपी फ्लैंक मार रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन फ्लैंक मार रहे हैं। क्या स्कोर इक्वलाइज होगा फिर से? नहीं। गाइस बहुत ही बेहतरीन तरीके से दो का लीड बना चुके हैं। एंड मोमेंट में दो का लीड मतलब भाई सोने पे सुहागा। और एक और किल, बेहतरीन किल के साथ तीन किल का लीड बना चुके हैं। अभी अक्षय ओपी भाई मुसीबत में फंस चुके हैं। फिर से वही मिस्टेक और वही पनिशमेंट, फिर से पनिश किया गया है अक्षय ओपी को। अभी फिलहाल अक्षय ओपी भाई फ्लैंक मार रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से फ्लैंक मार रहे हैं, पर सोल रश वाइटी चतुर्क है। सिर्फ 41 मिनट्स का गेम बचा है और एक और हेड शॉट, लगभग ये मैच को हाथ से छूटता हुआ अक्षय ओपी के हाथ से। अभी इनको कमबैक करने में टाइम ही नहीं है यार। नहीं नहीं, अभी तो भाई जीतना आसान नहीं, नामुमकिन हो चुका है। लास्ट थर्टी सेकेंड, सॉरी ट्वेंटी सेकेंड बच चुके हैं और इस समय पे अभी अक्षय भाई बहुत ही बेहतरीन कोशिश कर रहे हैं और ये बेहतरीन डैमेज और किल में कन्वर्ट कर चुके हैं। तो गाइस कुछ नहीं कर सकते इस tournament में। ऑलमोस्ट गाइस ऑलमोस्ट क्या सोल रशर वाइटी भाई ने एक मोमेंट में अपना स्किल्स दिखाते हुए मैच को जीत चुके हैं और ये सेलिब्रेट भी कर रहे हैं।
पांडा जी बहुत ही बेहतरीन एक्साइटिंग मैच था, पर अक्षय ओपी ने एक मोमेंट में गलत गलती बहुत कर दी। तो गाइस सेमीफाइनल टू होने वाला है pirate lion versus SG Ganesh.
तो गाइस पिछला मुकाबला तो बहुत ही एक्साइटिंग था, अभी देखना यह है कि ये मैच कितना एक्साइटिंग होने वाला है। हाँ पांडा भाई, बहुत ही बेहतरीन हो, मैच होने वाला है क्योंकि पायरेट्स लाइन भी बहुत ही बेहतरीन स्नाइपर है और एस जी लाइन के गणेश भी बहुत ही बेहतरीन स्नाइपर है। अभी देखना यह है कि फर्स्ट किल कौन करेगा। तो गाइस इस मैच का फर्स्ट किल कर दिया है एस जी गणेश ने, बहुत ही बेहतरीन किल। और इधर दे जिगल पे दे जिगल होता जा रहा है।
और ये बेहतरीन हेडशॉट के साथ डिचक्याओ टू, डिचक्याओ थ्री, डिचक्याओ नहीं, डिचक्याओ फोर, डिचक्याओ फाइव।
तो गाइस पिछले मैच की तरह इस मैच में भी सिक्स का लीड हो चुका है अपोजिट टीम का और अभी देखना यह है कि पायरेट लायन भाई पिछले मैच की तरह कमबैक करेंगे या पिट जाएंगे। यार बहुत ही बेहतरीन हेडशॉट के साथ कमबैक करने की बहुत ही बेहतरीन कोशिश और एक और डैमेज रजिस्टर्ड और किल में कन्वर्ट कर, कर नहीं पा रहे हैं। हैंड फाइट कर रहे हैं फिलहाल के लिए और ये हैंड फाइट में हार गए। एस जी गणेश भाई ने पहले से ही हल्ला बोलना शुरू बोल शुरू कर दिया था और एट का लीड इनके पास पहले से ही है, तो ये मुसीबत में तो नहीं है। और एक और किल के साथ इलेवन का दस का लीड है इनके पास और ये बेहतरीन शॉट पायरेट लाइन की तरफ से और इनका दो किल हो चुका है। ओपिसा नेट की कोशिश पर फिर से पिट गए।
स्कोर हो चुका है ट्वेल्व टू और ये बेहतरीन लीड के साथ गणेश भाई शायद सेलिब्रेट अभी से ही कर रहे होंगे। और एक और बहुत ही बेहतरीन डैमेज और ये बेहतरीन हेडशॉट। इसी के साथ स्कोर हो चुका है ट्वेल्व थर्टीन।
तो गाइस एसजे क्लैन के एसजे गणेश बहुत ही बेहतरीन लीड बना रहे हैं और एक और बेहतरीन हेडशॉट के साथ कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ रहे हैं और पिट गए।
तो गाइस फिलहाल के लिए स्कोर हो चुका है थ्री फोर्टीन, बहुत ही बेहतरीन लीड इनके पास और ये बेहतरीन हेडशॉट फ्रॉम पायरेट्स लाइन और स्कोर हो चुका है फोर सिक्सटीन। कमबैक करने की तो बहुत ही बेहतरीन कोशिश कर रहे हैं, डैमेज रजिस्टर कर चुके हैं गणेश के ऊपर। क्या किल में कन्वर्ट कर पाएंगे? नहीं गाइस, किल में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। डैमेज तो बहुत ही बेहतरीन दे रहे हैं पर किल कन्वर्ट करने में फंस जा रहे हैं। और इधर लीड तो बहुत ही बढ़ता जा रहा है। अभी पायरेट लाइन को कुछ अलग करके दिखाना होगा। नाइनटीन फोर मतलब लगभग फिफ्टीन किल्स का लीड इनके पास है। लगभग तीन मिनट में फिफ्टीन किल्स को कमबैक करना आसानी नहीं, नामुमकिन है। और वो भी ऐसे प्लेयर के सामने जो एस जी गणेश के नाम से जाना जाते हैं, तो मुसीबत ही है। तो गाइस अभी पायरेट्स लाइन को एक रिस्पेक्टिव स्कोर तो बनाना ही पड़ेगा और बेहतरीन हेडशॉट के साथ फाइव किल्स और बहुत ही बेहतरीन डैमेज रजिस्टर। क्या किल में कन्वर्ट कर पाएंगे ये? और यस, किल में कन्वर्ट कर लिया है। स्टार्टिंग में ही ऐसा गेम प्ले दिखाना चाहिए था पायरेट लाइन को। स्टार्टिंग में ही बहुत गंदे तरीके से लीड दे दिया उनको। अब ये देखना ये है कि कितने स्कोर कर पाएंगे पायरेट लाइन। नहीं, स्कोर करने ही नहीं दे रहे गणेश, एस जी क्लैन के गणेश। और ये बेहतरीन हेडशॉट, एक सेकेंड गाइस, इसको हम फ्लाइंग हेडशॉट बोल सकते हैं। और इस फ्लाइंग हेडशॉट के साथ स्कोर हो चुका है सेवन ट्वेंटी थ्री और ये बेहतरीन इमोट, कॉन्फिडेंट अभी तो भाई फिलहाल लास्ट टेन सेकेंड बचे हैं और गणेश भाई इनका मजाक उड़ा रहे हैं। तो गाइस अभी कुछ भी हो सकता है, मुझे पता था यही होने वाला था। तो गाइस पायरेट लाइन के ऊपर ये हंस रहे थे और पायरेट लाइन इनको
निकल भोसड़ी के पहली फुर्सत में निकल वाला हेडशॉट दे दिया है।
और अभी उनका फेवरेट इमोट दिखा रहे हैं। और इसी के साथ मैच हुआ एंड। तो गाइस हमको दो फाइनलिस्ट मिल चुके हैं, soul rusher and S G Ganesh. तो गाइस क्या लगता है आपको कौन जीतेगा फाइनल? कमेंट सेक्शन में बता दो।
और इस वीडियो को वॉच करने के लिए thank you for watching.